हेलो अस्सलाम वालेकुम, मोहम्मद सलीम आपके साथ। तो दुबई में ईद की हॉलीडेज स्टार्ट हो गई हैं, ईद से पहले होगी हज, तो आप सभी को हज बहुत बहुत मुबारक हो और इंशाअल्लाह अल्लाह ताला हम सबको हज नसीब करे। तो यहाँ पर अवेलेबल हो गया MI का मैक्स 3, करेंगे इसको अनबॉक्स, जानेंगे इसकी दुबई की प्राइस, अवेलेबिलिटी। तो जनता एक लाइक बनता, लाल को काला बनता। तो बॉक्स कुछ यूं हमें देखने को मिलता है मैक्स 3 का। MI का यहाँ पर है लोगो मैक्स 3, बड़े बड़े से लिखे हैं मैक्स 3, यहाँ पर भी मैक्स 3। इसका बैक हम देख लेते हैं फटाफट, कैमरा कर ले फोकस, कैमरा फोकस। 4 GB की रैम, 64 GB का इंटरनल स्टोरेज। बैकग्राउंड में होगा नॉइज, उसके लिए मैं चाहता हूँ बहुत बहुत क्षमा को। 4 GB की रैम, 64 GB का इंटरनल स्टोरेज। फिलहाल यही वेरिएंट दुबई में अवेलेबल है। जो कलर मैं आपको दिखाने वाला हूँ यही कलर अवेलेबल है, दूसरा कोई कलर और दूसरा कोई वेरिएंट अवेलेबल फिलहाल नहीं है। जो बैटरी हमें मिलती है विशाल सी बैटरी है, 5500 mAh की ये है बैटरी। जो कैमरा हमें रेयर की तरफ दो कैमरा देखने को मिलता है, 12+5 के दो कैमरा है, 12+5 मेगापिक्सल का। और जो स्क्रीन है इसकी 6.9 इंच की फुल HD 18:9 वाली स्क्रीन है इसकी, 18:9। मैं आपको बोल दूं मैक्स 3 और मैक्स 2 के जो साइज है वो ऑलमोस्ट सेम ही है, लेकिन यहाँ पर आधा इंच मैक्स 3 मैक्स 2 से बड़ा है, क्योंकि 18:9 की वजह से जो बेजल्स हैं वो बहुत ही कम हो गए हैं। तो पूरा ही यहाँ पर और चाइनीज पे लिखा है इसका बॉक्स चारों साइड से मैं आपको दिखा दूं, यहाँ पर मैक्स 3 ही लिखा है। तो इस बॉक्स को हम खोलेंगे शर्मा जी के स्टाइल में, टन टन टन, क्या बात है, क्या बात है। ये रहा MI का मैक्स 3 और यहाँ पर ये है मक्खी, ये है मच्छर। मैं सिर्फ बोलता नहीं हूँ, ये दिखते भी हैं, ये मक्खी मच्छर मैक्स 3 और बाकी सब चाइनीज में लिखिए। इसको हम निकालते हैं बाहर। बहुत ही बड़ा और बहुत ही विशाल सा, ये देखिए विशाल सा है ये मैक्स 3। और इसको स्टार्ट करते हैं। ओके, स्टार्ट था। तो हम बॉक्स में देख लेते हैं हमें क्या और देखने को मिलता है। दोस्तों यहाँ पर हमें वो केस देखने को नहीं मिलता, ठीक है। यहाँ पर कोई इस बार केस नहीं दिया है, साथ में सिलिकॉन का जो केस आता है वो केस नहीं है। यहाँ पर क्विक स्टार्ट गाइड होने वाली है। यहाँ पर ये हाइब्रिड सिम है, या तो आप दो सिम में लगाओ या फिर आप एक नैनो और एक माइक्रो SD लगाओ, तीन चीजें एक टाइम में नहीं लगेंगी, ठीक है। इसको हम कर देते हैं साइड में। और यहाँ पर ये सिम इजेक्टर टूल है और यहाँ पर कुछ भी नहीं है। और इसका जो अडेप्टर है, बैकग्राउंड में होगा नॉइज, तो उसके लिए मैं चाहता हूँ चमक हो। इसका जो अडेप्टर है यहाँ पर क्विक चार्ज 3 का लोगो भी है, क्विक चार्ज 3 का लोगो है। 5 वोल्ट 3 एम्पियर का ये एक fast charge out of box हमें एक क्वालकॉम का फास्ट चार्ज देखने को मिलता है। यहाँ पर टाइप सी है, हाँ, यहाँ पर टाइप सी है, टाइप सी की केबल यहाँ पर हमें देखने को मिलती है, टाइप सी की केबल है। इन सब चीज़ों को कर दो साइड में। अब हम लेके आते हैं MI का Max 3, जो कि कुछ इस तरह से देखने को मिलता है। इसका फ्रंट का स्टिकर हम हटाते हैं बड़े ही आराम से, और ये आ गया इसका फ्रंट स्टिकर बाहर। अब इसको स्टार्ट करते हैं। MIUI 9 में चल रहा है ये आउट ऑफ बॉक्स, तो क्या बोलेंगे हम, चलो भाई आगे। इंग्लिश इंडिया को सेलेक्ट करके हम बोलेंगे चलो भाई आगे। तो यहाँ पर हम फिंगरप्रिंट को ऐड कर लेते हैं और अपना फेवरेट पैटर्न लगा लेते हैं। और यहाँ पर यह होगा गॉट it, got it कर दे। और यहाँ पर हमने लगाया पैटर्न और कंफर्म, फिर से बोलता है सॉरी, फिर से बोलता है कंफर्म। ओके, अब बोला इसने कंफर्म और अब बोलेगा ये रखो। तो देखते हैं कितनी बार रखना होता है। 1 2 3 4 5 6 7 8, तो 8 बार रखना होता है। तो ओके बोल के डन कर देते हैं, चलो भाई आगे। और डिफॉल्ट वाली थीम लगा के बोलेंगे हम चलो भाई आगे, सेटअप कंप्लीट। जब तक ये लोड हो रहा है दोस्तों, फिलहाल यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ गोल्ड कलर, हालांकि दिखने में थोड़ा रोज गोल्ड भी लग रहा है, लेकिन ये सिर्फ गोल्ड कलर में ही फिलहाल अवेलेबल है। इसकी बिल्ड क्वालिटी की बात की जाए, जो इंडिया में Y2 आया है, दुबई में S2, India का Y2 same to same आप देख सकते हो build quality, ditto camera position. यहाँ पे जो एंटीना लाइन्स है सेम टू सेम इसके हैं Y2, जो इंडिया में Y2 के नाम से आया है। फिर यहाँ पर ऊपर की तरफ मिलता है हेडफोन जैक, IR blaster और माइक्रोफोन। यहाँ पर साइड में एक सिंगल सिम ट्रे है जो कि हाइब्रिड है। नीचे टाइप सी की जगह है, स्पीकर है, माइक्रोफोन है, और यहाँ पर पावर की है, वॉल्यूम अप एंड डाउन है। और यहाँ पर जो दो कैमरा दिए गए हैं, और यहाँ पर सिंगल LED है कि डबल है, ड्यूल LED है, जी हाँ, ड्यूल LED flash light है, ड्यूल कैमरा है, फिंगरप्रिंट सेंसर है। और ये अभी तक हो रहा है बूट लोड। काफी बड़ा दोस्तों, काफी प्रीमियम, ये बिल्कुल भी मेटल है, प्लास्टिक व्लास्टिक बिल्कुल नहीं है। ऊपर से नीचे ये कंप्लीट मेटल है। ऐड कर लेते हैं ये Mi Band 3 दोस्तों, Mi Band 3 का इंग्लिश वर्जन है, आप देख सकते हैं कंप्लीट इंग्लिश में लिखा है। Mi Band 3 का इंग्लिश वर्जन भी आ चुका है। तो अब ये क्या है, meet MI app store. Okay, जो भी है ये नई चीज आई है, गॉट it कर दिया हमने। और यहाँ पर हम सबसे पहले इसका फेस अनलॉक भी देखेंगे, और लेकिन सबसे पहले हम इसका फिंगरप्रिंट देख लेते हैं। तो यहाँ से हमने रखा, बढ़िया है, बढ़िया है, बढ़िया है। फिंगरप्रिंट दोस्तों काफी अच्छा और तेज है। मुझे लग रहा है कि इसका फिंगरप्रिंट Note 5 Pro से भी बहुत ही अच्छा फिंगरप्रिंट, बहुत ही स्मूथ इसका फिंगरप्रिंट है। आप चलते सेकंड सेटिंग में, थोड़ा सी ब्राइटनेस को ऑन कर लेते हैं, ज्यादा कर लेते हैं, वॉलपेपर इसका कुछ यूं हमें देखने को मिलता है। और यहाँ से हम चलते हैं, सबसे पहले देख लेते हैं इसकी सेटिंग में, अबाउट फोन में। अबाउट फोन में MI का Max 3 Android 8.1 में है और ये MIUI global है 9.6 स्टेबल। और यहाँ पर ऑक्टा कोर मैक्स 1.8 गीगाहर्ट्ज़ है, रैम है 4 GB की, 64 GB में 50 GB available देखने को हमें यहाँ पर मिलती है। अब यहाँ पर हमें इसका फेस अनलॉक देख लें, यहाँ पर कहाँ पर मिलेगा lock screen password, face unlock कहाँ पर है, ऐड फेस डाटा, ये रहा ऐड फेस डाटा। और यहाँ पर हम फेस अनलॉक को भी लगा देते हैं और अब बोलेगा ये नेक्स्ट, तो नेक्स्ट भी कर लेते हैं। ओके, अब बोलेगा रखो, तो ठीक है, ओके एडिट सक्सेसफुली। क्या मेरी जबान बाहर वाली पिक्चर सेलेक्ट कर ली, तो डन हो गया। आप देखते हैं क्या ये फेस अनलॉक को, जी हाँ, यहाँ पर मैं हूँ और फेस अनलॉक बिल्कुल बहुत फास्ट है। जैसे आपने बट देखिए, एक मिनट फिर से करते हैं, होम स्क्रीन में जाके ये बंद किया, ये बंद किया और ये स्टार्ट किया और ये है, मतलब लॉक स्क्रीन हमें देखने को मिलती है। OnePlus 5T जैसे भी फास्ट नहीं है, लेकिन ठीक है, इतना स्लो भी नहीं है। फेस अनलॉक की बात होगी, फिंगरप्रिंट की बात होगी। अब कैमरा सैंपल की यहाँ पर कुछ हम कैमरा सैंपल ले लेते हैं, अलाउ कर दें। यहाँ पर बहुत सारे मोड दिए गए हैं, short video, video, photo, portrait, square, panorama, manual, बहुत सारे यहाँ पर मोड दिए गए हैं। तो हम कुछ सेल्फी ले लेते हैं। सेल्फी में पोर्ट्रेट है, बिल्कुल है, ऑफकोर्स होने वाले, वो तो MI के 3 में भी है। ये एक लाइव पिक्चर मैंने आपके सामने पोर्ट्रेट में ली है, बाकी सैंपल मैं आपको इसके दिखाता हूँ। ये पोर्ट्रेट मोड क्या जबरदस्त पिक्चर है, और सैंपल मैं आपको अभी लेके बताता हूँ। ठीक है, तो मैंने काफी सारे सैंपल लिए हैं और मैंने आपको यहाँ पर स्टोर की लोकेशन तक भी बताई है। तो ये तो सेल्फी मैंने आपके सामने यहाँ पर ली थी, बिल्कुल बढ़िया। इसका मुझे Note 5 जो कि दुबई में आया है, इंडिया में प्रो, हालांकि थोड़ा सेल्फी कैमरा में डिफरेंट है, लेकिन जो Note 5 Dubai में आया है उससे इसका कैमरा बहुत ही अच्छा देखने को लग रहा है। ये दोनों पोर्ट्रेट मोड की पिक्चर है और ये नॉर्मल मोड की पिक्चर है। और यहाँ पर ये फ्रंट कैमरा है, अलाउ कर दें।
हेलो अस्सलाम वालेकुम, मोहम्मद सलीम आपके साथ। तो ये है Max 3 का फ्रंट कैमरा। कैमरा मुझे फर्स्ट लुक में अच्छा लग रहा है सरप्राइजिंगली, जो क्योंकि सिर्फ 8 मेगापिक्सल का ही फ्रंट कैमरा है, बैक का 12 और 5 मेगापिक्सल का है, लेकिन जो मुझे फर्स्ट लुक में इसका कैमरा लग रहा है काफी बढ़िया लग रहा है। अगर Redmi Note 5 Dubai वाले की बात की जाए तो उससे इसका कैमरा मुझे अच्छा देखने को लग रहा है। अब चलते हैं हम रेयर कैमरा की तरफ।
बिल्कुल कैमरा यहाँ पर था ये सेल्फी, अब ये रियल कैमरा है।
ठीक है, ये हम रिकॉर्ड कर रहे हैं रियर कैमरा से, जो आप शाइनिंग बिल्कुल देख सकते हैं। यहाँ पर कैमरे में आ रही है फोकस, एक बार यहाँ से करते हैं फोकस।
ऐसे करते हैं, यहाँ पर सही है, हाँ यहाँ पर देखिए आप, बिल्कुल आधे सेकंड में ही ये फोकस पकड़ रहा है, बिल्कुल हाफ सेकंड में ये फोकस पकड़ रहा है। और लोकेशन पूछते हैं आप, तो यहाँ पर हम कुछ आउटडोर में भी चलते हैं। तो वो MI का स्टोर अंडर कंस्ट्रक्शन में था, वो अब रेडी हो गया है, स्टार्ट हो गया है। और ये है बोरी मस्जिद, ये बोरी मस्जिद और ये बिल्कुल टच में है, ठीक है। लोकेशन आप पूछते हैं ना, बोरी मस्जिद, बोरी मस्जिद और MI का शॉप, ठीक है। ये है देरा दुबई। कैमरा सैंपल भी हो गया और ये लोकेशन भी मैंने आपको
जी हाँ, लोकेशन आपको बराबर अब पता चल गई होगी। कैमरा इसका मुझे फर्स्ट लुक में इतना अच्छा देखने को नहीं लग रहा था, क्योंकि फ्रंट का सिर्फ 8 मेगापिक्सल है और पीछे का जो है MI का A2 जो है वो 20 और 20 और 20 मेगापिक्सल का है। यहाँ पर 12 और 5 मेगापिक्सल है, तो बहुत ही कम है यहाँ पर। तो ये सब बातें हमने कर ली। अब प्राइस की बात दोस्तों करते हैं। कलर की अवेलेबिलिटी दोस्तों, मैक्स 1 आया था और सिर्फ और सिर्फ गोल्ड कलर में आया था। मैक्स 2 जब आया था वो ब्लैक एंड गोल्ड कलर में, दोनों कलर में आया था। लेकिन मैक्स 3 को यहाँ पर 3 कलर में लॉन्च किया गया, गोल्ड, ब्लैक और ब्लू। दोस्तों ब्लू कलर बहुत ही अच्छा देखने को लग सकता है। जब ब्लू कलर यहाँ पर अवेलेबल हो जाएगा तो मैं उसकी भी Unboxing लेके आऊंगा ब्लू कलर की, लेकिन फिलहाल आज की डेट में ये गोल्ड कलर यहाँ पर अवेलेबल है। बाकी फिंगरप्रिंट बहुत बढ़िया है, फेस अनलॉक भी बहुत बढ़िया है, बिल्ड क्वालिटी बहुत बढ़िया है, कैमरा भी अच्छा है, बुरा नहीं है। और बस अब प्राइस की बात करते हैं। यहाँ पर वीडियो 10 मिनट से ऊपर हो गई है। यहाँ पर कैलकुलेटर निकाला दोस्तों, ये पहला स्टॉक है। आपको पता है पहला स्टॉक जब होता है जिसकी प्राइस थोड़ी सी ज्यादा होती है, लेकिन इसकी प्राइस जरूर से कम हो जाएगी। आपकी आज की जो प्राइस है वो है 850 दिरहम, 64 GB वाले की 850 दिरहम मैक्स 3, जिसको हम अब इंडियन करेंसी 19 तक पहुंच गए तो 16,000 इंडियन रुपीस का मिल रहा है। ये पहला स्टॉक है। आपको पता है पहला स्टॉक को जज नहीं करते। 16,000 है ना, ये 14,000 भी हो जाएगी कुछ ही समय के बाद, लेकिन आज ये 16,000 का है। तो इस वीडियो में इतना ही। शब्बा खैर बस, और हज मुबारक आप सभी को। शब्बा खैर।